सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं CUET के अंदर जब आप Delhi University को टारगेट करते हैं तो DU के अंदर आपको कौन-कौन से एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए होते हैं किन-किन कोर्सेज के लिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है और मैं सच बता रहा हूँ हर साल ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स को लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन की वजह से, इन्फॉर्मेशन कम होने की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि हमें वो वाले टेस्ट देने हैं, लेकिन देने कुछ दूसरे टेस्ट टेस्ट होते हैं और बाद में उनका एडमिशन फाइनल टाइम पर नहीं हो पाता है, राइट। तो अभी आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको कौन-कौन से कॉम्बिनेशंस बनाने होते हैं किन-किन कोर्सेज के लिए। सो देखिए, अब आपको पता है कि यार CUET के अंदर आपके तीन तरह के अलग-अलग सेक्शंस आपको देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर एक लैंग्वेज का सेक्शन है, दूसरा डोमेन्स का सेक्शन है और तीसरा आपको जनरल टेस्ट का सेक्शन देखने को मिलता है। लैंग्वेज के अंदर इंग्लिश है, हिंदी है या फिर आपकी कोई भी रीजनल लैंग्वेज हो गई तो वो सब लैंग्वेजेस इसके अंदर आती है। दूसरा डोमेन्स के अंदर वो चीज़ें होती हैं जैसे कि आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर मेन सब्जेक्ट्स पढ़े हैं। अगर मान लीजिए आप आर्ट्स से थे तो उसके अंदर हिस्ट्री, पॉलिटिकल SCIENCE, सोशोलॉजी वगैरह हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है। अगर मान लीजिए आप COMMERCE से थे तो बिजनेस स्टडीज, अकाउंटेंसी और इकोनॉमिक्स हो सकता है। इसके अलावा अगर आप SCIENCE से हैं, पीसीएम या पीसीबी हो सकता है। तो वो सारी सारी जो चीज़ें हैं वो आएंगी आपके डोमेन्स के अंदर। तीसरा है जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट के अंदर बेसिकली आपका एप्टीट्यूड आता है, जिसके अंदर आपका क्वांट्स हो गया, लॉजिकल रीजनिंग हो गई, जिसके अंदर आपकी जीके हो गई। तो ये तीन सेक्शन आपको CUET के अंदर देखने को मिलते हैं। अब अगर आप Delhi University के अंदर एडमिशन ले, लेते हो तो DU के सभी कोर्सेज की अपनी एक अलग एलिजिबिलिटी होती है। सबसे पहली चीज़, Delhi University आपको ये बोलता है कि भाई आप चाहे किसी भी स्ट्रीम से हो, आप जब डोमेन के टेस्ट देते हो तो डोमेन आपको सिर्फ और सिर्फ वही देने हैं जो आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े हैं। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर कोई सब्जेक्ट डोमेन के अंदर नहीं पढ़ा है और वो डोमेन आपने CUET के अंदर दे दिया तो उसको बिल्कुल भी मान्य मतलब मान्यता नहीं दी जाएगी, हम उसको मानेंगे नहीं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अब देखिए, मान लीजिए अगर आप Delhi University से B B A, B M S, B B E जैसे कोई कोर्स आप करना चाहते हो तो उसके अंदर आपको कौन-कौन से टेस्ट देने होते हैं। उसके अंदर आपको CUET के अंदर एक तो लैंग्वेज का टेस्ट देना है, राइट। दूसरा आपको मैथमेटिक्स का डोमेन देना है, और मैथमेटिक्स का डोमेन आप तभी दे पाओगे जब आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर मैथमेटिक्स पढ़ी होगी। तो एक लैंग्वेज का टेस्ट हो गया, एक मैथमेटिक्स का डोमेन हो गया, तीसरा फिर आपको जनरल टेस्ट भी वहां पर देना होता है। इन तीनों को मिला करके आपको एडमिशन मिल जाता है B B A, B M S और बी बी ई जैसे कोर्सेज के अंदर, language, mathematics plus general test, right. इसके साथ साथ मान लीजिए अगर आप कोई ARTS का कोर्स कर रहे हो, जैसे कि मान लीजिए आप हिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हो, आप भाई ज्योग्राफी ऑनर्स कर रहे हो, आप पॉलिटिकल SCIENCE ऑनर्स कर रहे हो, सोशोलॉजी ऑनर्स कर रहे हो, आप साइकोलॉजी ऑनर्स कर रहे हो, राइट। आप इस तरह का अगर मान लीजिए कोई भी अगर आप कोर्स कर रहे हैं तो उसके अंदर Delhi University आपको बोलता है कि आपको एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन अपने देने होते हैं, और डोमेन वही होंगे जो अपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े हैं। अब अगर आप एक ARTS के स्टूडेंट हैं तो लैंग्वेज जो आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ी है वो आप दे दीजिएगा, तीन डोमेन जो आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े हैं वो दे दीजिएगा। अब मान लीजिए अगर आप एक COMMERCE के स्टूडेंट हैं, आप SCIENCE के स्टूडेंट हैं, आप ट्रांसफर करवाना चाहते हो ARTS के अंदर, तब भी आपको एक लैंग्वेज जो आपने पढ़ी है वो देनी है, प्लस तीन डोमेन जो भी आपने अपनी स्ट्रीम के अंदर पढ़े हैं वही आपको देने हैं। बेशक वो SCIENCE के डोमेन हो, बेशक वो COMMERCE के डोमेन हो, उन्हीं के बेसिस पर आपको ARTS वाले सब्जेक्ट्स में एडमिशन मिलेगा। बहुत बार बच्चे क्या करते हैं, जब वो स्ट्रीम ट्रांसफर करते हैं SCIENCE या COMMERCE से वो ARTS के अंदर आते हैं तो ARTS वाले डोमेन दे देते हैं और फिर उनका एडमिशन कैंसिल हो जाता है। तो जो भी आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर डोमेन्स पढ़े हैं आपको सिर्फ और सिर्फ वही टेस्ट देने हैं और उसी के बेसिस पर आपको एडमिशन मिलता है, राइट।
तो जैसे हिस्ट्री ऑनर्स है, ज्योग्राफी, आप कोई भी आप ARTS वाला कोई कोर्स कर रहे हो, इंग्लिश ऑनर्स है, हिंदी ऑनर्स है, तो उसके अंदर स्पेसिफिकली बोला जाता है कि भाई आपको एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन देने हैं। तीन डोमेन के अंदर ये नहीं लिखा होता है कि आपको तीन ARTS वाले देने हैं, SCIENCE वाले, COMMERCE वाले, वो नहीं लिखा होता है। जो भी अपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े हैं सिर्फ वही तीन डोमेन आपको देने होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बस यहाँ पर यह होता है कि अगर आप मान लीजिए जैसे history, political science, political science, geography, sociology या फिर ये सब कर रहे हो तो इसके अंदर कोई इशू नहीं है लैंग्वेज के अंदर। बट अगर मान लीजिए आप इंग्लिश ऑनर्स कर रहे हो तो लैंग्वेज फिर आपको इंग्लिश ही चूज़ करनी है, हिंदी ऑनर्स कर रहे हो तो लैंग्वेज आपको हिंदी ही चूज़ करनी है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करूं तो फिर देखिए मान लीजिए अगर आप इकोनॉमिक्स ऑनर्स करते हैं तो इकोनॉमिक्स ऑनर्स के अंदर यहाँ पर मैथमेटिक्स जो है वो मैंडेटरी है। अब इकोनॉमिक्स ऑनर्स करने के लिए आपको एक तो लैंग्वेज का टेस्ट देना है, एक मैथमेटिक्स का टेस्ट आपको देना है डोमेन्स के अंदर, प्लस आपको दो डोमेन और देने हैं। वो दो डोमेन आपके कोई भी हो सकते हैं, उसके बेसिस पर आप मैथमेटिक्स, अब आप जो इकोनॉमिक्स ऑनर्स है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। लैंग्वेज, मैथमेटिक्स प्लस दो डोमेन, दो डोमेन कोई भी हो सकते हैं, तो इसके बेसिस पर आपको इकोनॉमिक्स ऑनर्स के अंदर एडमिशन मिल जाता है। अब इसके बाद अगर हम बात करूँ फिर उन स्टूडेंट्स के बारे में जो बीकॉम ऑनर्स टारगेट करते हैं या फिर जो बी ए बीकॉम प्रोग्राम वगैरह टारगेट करते हैं, तो देखिए बीकॉम ऑनर्स की जहां तक बात है तो यहाँ पर दो अलग अलग तरह से आप एडमिशन ले सकते हो। अगर आपके पास ट्वेल्थ क्लास के अंदर मैथमेटिक्स है तो भी आप एडमिशन ले सकते हो, मैथमेटिक्स नहीं है तो भी आप एडमिशन ले सकते हैं। उस चीज़ को आप जरा जरा ध्यान से समझना। अगर मान लीजिए आप बीकॉम ऑनर्स करना चाहते हैं तो दो कॉम्बिनेशन मैं आपको बताऊंगा, या तो आपके पास एक लैंग्वेज हो, एक मैथमेटिक्स आपके पास हो, इसके अलावा दो डोमेन आपके पास कोई भी हो, तो इसके बेसिस पर आप जो बीकॉम ऑनर्स है वो अपनी कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आपके पास मैथमेटिक्स नहीं है तो फिर एक लैंग्वेज का टेस्ट आपको देना है, दूसरा अकाउंटेंसी आपके पास होना मैंडेटरी होगा, अकाउंटेंसी अकाउंटेंसी का टेस्ट आपको देना है, प्लस दो डोमेन आपको और देने हैं। तो दोनों ही कॉम्बिनेशन के बेसिस पर आप एडमिशन अपना ले सकते हो बीकॉम ऑनर्स के अंदर, ठीक है। अब मान लीजिए अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट है जो आप ARTS से हैं, लेकिन आपके पास अकाउंटेंसी तो नहीं है, बट आपके पास ARTS विद मैथमेटिक्स था, ह्यूमैनिटीज विद मैथमेटिक्स था, तब भी आप बीकॉम ऑनर्स कर सकते हैं अगर आप, आपके पास मैथमेटिक्स था तो, और तब आप इकोनॉमिक्स ऑनर्स भी कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, जैसे कि मान लीजिए आपसे स्टूडेंट जो बीकॉम प्रोग्राम ऑफ टारगेट करते हैं, तो बीकॉम प्रोग्राम करने के लिए या तो आप एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन आप दे दीजिए, या फिर आप एक लैंग्वेज एक डोमेन प्लस जनरल टेस्ट आप दे दीजिए। इन दोनों ही कॉम्बिनेशन के बेसिस पर आप बीकॉम प्रोग्राम के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ फिर आ जाता है हमारे SCIENCE वाले कोर्सेज। तो देखिए SCIENCE के अंदर दो ऐसे रेयर कोर्सेज है जिनका थोड़ा सा कॉम्बिनेशन डिफरेंट होता है, जिसके अंदर एक है मैथमेटिक्स ऑनर्स और दूसरा आपका कंप्यूटर SCIENCE ऑनर्स। इन दोनों का अलग है, बाकी सबका अलग है। तो मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर SCIENCE के ऑनर्स के अंदर क्या हुआ कि एक लैंग्वेज प्लस मैथमेटिक्स प्लस दो डोमेन, इनके बेसिस पर आप मैथमेटिक्स ऑनर्स भी कर सकते हो, इनके बेसिस पर आप कंप्यूटर SCIENCE ऑनर्स भी कर सकते हैं। अब देखिए बेशक मान लीजिए भैया आप एक COMMERCE के स्टूडेंट है, ARTS के स्टूडेंट है, बट अगर आपके पास मैथमेटिक्स है तो आप ये वाले कोर्सेज डेफिनेटली कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ फिर मान लीजिए आप जैसे कोर्सेज करना चाहते हो, आप केमिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हो या फिर आप फिजिक्स ऑनर्स कर रहे हो, या फिर मान लीजिए आप इसी तरह का कोई स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स इसी इसी तरह का कोई कोर्स कर रहे हो, स्टैटिस्टिक्स बेसिकली आपका मैथमेटिक्स की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। तो फिजिक्स ऑनर्स है, केमिस्ट्री ऑनर्स है, ये अगर आप कोर्सेज कर रहे हो तो एक लैंग्वेज प्लस पीसीएम, पीसीबी वाले स्टूडेंट यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स आप फिजिक्स ऑनर्स नहीं कर सकते हो, ना ही आप केमिस्ट्री ऑनर्स कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ पीसीएम वाले स्टूडेंट्स ही आप physics honours and chemistry honours कर सकता है। एक लैंग्वेज का टेस्ट आपको देना है, प्लस आपको पीसीएम का टेस्ट आपको देना होता है। और देखिए यहाँ पर क्या होता है बेसिकली SCIENCE के स्टूडेंट्स के अंदर कि यहाँ पर लैंग्वेज कैलकुलेट नहीं होती है, बस एक एलिजिबिलिटी के लिए आपको देनी पड़ती है। आपका जो एडमिशन होता है वो सिर्फ और सिर्फ पीसीएम के स्कोर्स के बेसिस पर ही होता है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ, मान लीजिए अगर आप टारगेट करें, जैसे कि आप बायोलॉजी से है, आप टारगेट करो भाई बॉटनी ऑनर्स कर रहे हो, जूलॉजी ऑनर्स कर रहे हो, इस तरह के आप कोई कोर्सेज कर रहे हैं तो उसके अंदर एक लैंग्वेज प्लस पीसीबी के टेस्ट आपको देने होते हैं, राइट। तो इसके बेसिस पर अपना जो बॉटनी ऑनर्स, जूलॉजी ऑनर्स है वो आप यहाँ पे कर, कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको सारे सारे ही बता दिए हैं। अगर एक दो बच गए हैं तो आप बता दीजिए किस किस के बारे में आपको जानना है, स्पेसिफिकली मैं उन कोर्सेज का बता दूंगा। बट जो मेजर कोर्सेज थे मैंने आपको सभी बता दिए कि आपको कौन कौन से टेस्ट यहाँ पर देने होते हैं। और जो ट्वेल्थ क्लास में आपने डोमेन पढ़े हैं सिर्फ और सिर्फ वही डोमेन्स आप दे सकते हो, ऐसा नहीं कि आप कोई दूसरा डोमेन आप दे दोगे, ठीक है। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। बहुत बार स्टूडेंट्स के admissions कैंसिल हो जाते हैं सिर्फ इसी एक पॉइंट की वजह से। सो मैंने आपको बता दिया है, बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और भी ऐसी अच्छी वीडियोस आपके लिए मैं लेकर के आता रहूँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।